कोडरमा में ढिबरा स्क्रैप मजदूर संघ का 12 फरवरी से शुरू हुआ अनिश्चितकालीन धरना आज 11वें दिन भी जारी है। ढिबरा व्यवसाय को पुनर्जीवित करने के मद्देनजर बने नियमावली को लागू करने की मांग को लेकर मजदूर धरने पर बैठे हैं। बता दें कि वन अधिनियम लागू होने के बाद माइका खदानों को बंद कर दिया गया है, जिसके बाद खदानों के बाहर कचरे के रूप में फेंके गए ढिबरा को चुनकर हजारों मजदूरों का गुजारा हो रहा था। लेकिन पिछले कुछ सालों में प्रशासन की सख्ती के कारण ढिबरा चुनने पर भी पाबंदी लग गई, जिससे जंगलों में रहने वाले मजदूरों के समक्ष भुखमरी की समस्या उत्पन्न हो गई है। उन्होंने कहा कि ढिबरा को मेजर मिनरल से माइनर मिनरल में शामिल कर दिया गया है, जिसके बाद इसे लेकर राज्य सरकार को कार्रवाई करनी है, लेकिन अब तक कोई कार्रवाई नहीं की जा रही है।
और जनता की आवाज़ जो है, जो जनता के सेवक है, वो सुनने के लिए नहीं आ रहे हैं, तो जनता का आवाज़ तो बुलंद रहेगा ही।
अभी भी आप लोग डिमांड पे अड़े हुए हैं।
अड़े हुए हैं। अब जिस तरह का यहाँ पे हमारा झारखंड अलग हुआ, जल जंगल जमीन को लेकर के यह जो सो हमारे यहाँ झारखंड अलग हुआ, और झारखंड में हम कोयला नहीं रखेंगे, हम पत्थर घर में नहीं रखेंगे, हम लकड़ी नहीं घर में रखेंगे, हम ढिबरा नहीं रखेंगे घर में, तो हमारे यहाँ क्या रहेगा? पैसा रहेगा, सोना यहाँ पर रहेगा। और उस तरह का प्रशासन जाते हैं, घर में जा कर के ताला तोड़ करके ढिबरा निकालते हैं, केस करते हैं। वह वहाँ पर जा कर के लकड़ी देखते हैं और लकड़ी पर केस करते हैं। तो हम झारखंड में हैं बसे हुए, हमारा अधिकार है और हम अधिकार अपना लेके ही रहेंगे।
कब तक धरना रहेगा आपका?
जब तक इनका आवाज़ नहीं अपने से बुलाते नहीं हैं, तब तक हम यहाँ से जाएंगे नहीं। अपना आवाज़ हम बुलंद करते रहेंगे।
राज्य सरकार से बार बार आग्रह करने के बावजूद आज ढिबरा मजदूर भूखमरी के शिकार पे है, भूखमरी के कगार पे है। लोग समाहरणालय में धरना दे रहे हैं, लोग मांग कर रहे हैं, लेकिन इस राज्य सरकार के कान में जू नहीं रेंग रहा। चाहे मुख्यमंत्री, पूर्व के मुख्यमंत्री यानी हेमंत सोरेन जी हों या फिर उनके अधिकारी हों, कई बार उनसे मिलकर, डेलीगेट लेकर उनसे मिलकर कि ये आग्रह हमने किया कि जो चूँकि पहले मेजर मिनरल में आता था, बाद में ये माइनर मिनरल में आया, तो ये राज्य सरकार को तय करना था कि आप किस तरह से इसको चलाएंगे। लेकिन राज्य की उदासीनता, राज्य सरकार की उदासीनता के वजह से आज भुखमरी के कगार पर, चाहे वो पत्थर व्यवसायी हो चाहे डिबरा व्यवसायी हो, आज वो भुखमरी के कगार पर है। निश्चित रूप से ये सरकार गरीब विरोधी है, ये सरकार महिला विरोधी है, ये सरकार रोजगार देने में नाकाम रही, हर एक मोर्चे पे ये सरकार।